हाय फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का mission coaching center में। इस वीडियो में बात करेंगे आर्द्रता एवं वर्षा के बारे में, यानी कि ह्यूमिडिटी और रेनफॉल के बारे में डिस्कस करेंगे। कौन कौन से आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पूछे गए। पहला सवाल, बर्फ भक्षक यानी कि स्नो स्नो ईटर के रूप में जाने जाने वाली चिनूक हवा किस महाद्वीप में बहती है? चिनूक हवा की अगर बात करते हैं तो भैया ये उत्तरी अमेरिका में बहती है। कहाँ पर? उत्तरी अमेरिका में बहती है। चिनूक हवा एक पर्वतीय ढाल के सहारे चलने वाली गर्म शुष्क हवा है जो संयुक्त राज्य अमेरिका में रॉकी पर्वत की पूर्वी ढाल के सहारे कोलोराडो से कनाडा में स्थित कोलंबिया तक चलती है। यह हवा सर्दियों और शुरुआती बसंत में सबसे अधिक चलती है। सर्दियों में इसके आगमन से क्षेत्र का तापमान चार से बाईस डिग्री तक बढ़ जाता है और ज़मीनी बर्फ पिघल जाती है, जिस कारण चिनूक हवाएँ बर्फ भक्षक के रूप में भी जानी जाती हैं। अल नीनो एक परिघटना है जिसके दौरान पेरू के तटवर्ती क्षेत्रों में उष्ण समुद्री धाराएँ प्रकट होती हैं। यह परिघटना किस महासागर में होती है? तो एल नीनो की जो घटना होती है वो आपके प्रशांत महासागर में होती है। किस प्रशांत महासागर में होती है। अल नीनो क्या होता है एक बार देखते हैं। अल नीनो एक जलवायु पैटर्न है जो पूर्वी उष्णकटिबंधीय प्रशांत महासागर में सतही जल के असामान्य रूप से गर्म होने की परिस्थिति को दर्शाता है। अर्थात यह एक गर्म जलधारा है जो पेरू तट के 180 किलोमीटर की दूरी से उत्तर पश्चिम दिशा में प्रभावित होती है, जो प्रशांत महासागर से होकर हिंद महासागर में प्रवेश करती है। हिंद महासागर में प्रवेश करते ही यह गर्म जलधारा हिंद महासागर के ऊपर की हवाओं को गर्म करके उठ उठा देती है, जिससे जिससे वायुदाब निम्न हो जाता है। भारतीय मानसून कमजोर हो जाता है। इसे विपरीत धारा भी कहते हैं। इसके कारण दक्षिण अमेरिका में बाढ़ की स्थिति उत्पन्न होती है, वहीं इंडोनेशिया व ऑस्ट्रेलिया में सूखा पड़ता है। बादल के निम्न प्रकारों में से असंगत का चयन कीजिए। पच्छाब कपासी, कपासी पच्छाब, स्त्री पच्छाब। तो इसमें जो तीन से डिफरेंट है वो आपका कपासी है। तो देखते हैं भाई क्या है इसमें। विश्व मौसम विज्ञान संगठन जिसे डब्ल्यू एम ओ कहते हैं, सहित कई प्रमुख संस्थाओं द्वारा बादलों का वर्गीकरण निम्न रूप में किया गया। जैसे क्या होते हैं भैया, उच्च मेघ, मध्य मेघ, निम्न मेघ। औसत ऊंचाई अगर छः से बीस किलोमीटर है तो उच्च मेघ कहा जाएगा। ढाई से अगर आपकी छः किलोमीटर के बीच में तो मध्य मेघ कहा जाएगा। ढाई किलोमीटर तक अगर रहता है तो आपका निम्न मेघ कहा जाता है। तो निम्न, मध्य, उच्च।
आगे बात करते हैं यहाँ पर जैसे पच्छाब मेघ, पच्छाब स्त्री मेघ और पच्छाब कपासी मेघ इसमें आते हैं, किसमें? उच्च मेघ में। मध्य स्त्री मेघ और उच्च कपासी मेघ इस मध्य में आते हैं। निम्न मेघ में आते हैं कौन कौन? स्त्री कपासी मेघ, स्त्री मेघ, वर्षा स्त्री मेघ और कपासी मेघ, कपासी वर्षा मेघ आते हैं। चलिए अगला सवाल पे। अगला सवाल, भारतीय उपमहाद्वीप सामान्यतः इनमें से किस प्रकार की जलवायु के लिए प्रसिद्ध है? तो ये उष्ण कटिबंधीय मानसूनी जलवायु के लिए फेमस है भारतीय जो आपका उपमहाद्वीप है। यहाँ पे बात करते हैं भारतीय उपमहाद्वीप उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु के लिए फेमस है। उष्णकटिबंधीय मानसून जलवायु वाले तटवर्ती प्रदेशों में तापमान वर्ष भर अधिक रहता है, जबकि ग्रीष्म काल में तापमान सर्वाधिक दर्ज किया जाता है। वही वर्षा ऋतु में मेघाच्छादन एवं बारिश के कारण तापमान में गिरावट आती है। अगला सवाल, बड़े भूभागों के केंद्र में मौजूद वह जलवायु है जिसे तापमान में एक बड़ी वार्षिक रेंज द्वारा प्रारूपित किया जाता है, इसमें अधिकांशतः गर्मियों में वर्षा होती है। तो महाद्वीपीय जलवायु क्या होता है? इसका उत्तर महाद्वीपीय जलवायु होगा। महाद्वीपीय जलवायु बड़े भूभागों के केंद्र में मौजूद वह जलवायु है जिसे तापमान में एक बड़ी वार्षिक रेंज द्वारा प्रतिरूपित किया जाता है, जिसमें अधिकांशतः गर्मियों में वर्षा होती है। महाद्वीपीय जलवायु में वर्ष भर वर्षा, वर्ष भर तापमान में अत्यधिक वर्षा गर्मियों में होती है। बड़े जलवायु, बड़े जलराशि की कमी के कारण इन क्षेत्रों में तापमान तापमान में अंतर आ जाता है। अच्छा ठीक है, अगला सवाल, डोलड्रम भूमध्य रेखा के इर्द गिर्द दाब वाला क्षेत्र है जहाँ चलने वाली हवाएँ शांत होती हैं, तो निम्न दाब वाला क्षेत्र होता है। कैसा भी है? निम्न वाला होता है डोलड्रम के पास, जो भूमध्य रेखा के पास। अगला है कि आर्द्रता का मापन सामान्यतः से किया जाता है, तो आर्द्रता का मापन शुष्क तथा आर्द्र बल्ब तापमान मापन द्वारा से किया जाता है। वायुमंडल में विद्यमान अदृश्य जलवाष्प की मात्रा आर्द्रता कहलाती है। वायुमंडल में इसकी मात्रा जीरो से चार परसेंट होती है, जीरो से चार परसेंट होती है। यह आर्द्रता तीन रूपों में वायुमंडल में रहती है: गैसीय अवस्था में जलवाष्प, तरल में जल की बूंद, ठोस में हिमकणों के रूप में रहती है। और आर्द्रता को शुष्क एवं आर्द्र बल्ब तापमान ताप तापमान मापी के द्वारा मापते हैं। जब किसी वायु में आर्द्रता सामर्थ्य के बराबर जलवाष्प आ जाए तो उसे संतृप्त वायु कहते हैं। अच्छा भैया ठीक है। यह यह मात्रा तापमान में वृद्धि के साथ बढ़ती जाती है। जिस न्यूनतम तापमान पर कोई वायु संतृप्त हो जाती है उसे उस बिंदु को उष्णांक बिंदु या ड्यू पॉइंट कहा जाता है।
अगले सवाल पे, ओस बनता कैसे है, ये भी सवाल पूछा गया। ओस बनता कैसे? तो ठंडे सतह पर आर्द्र वायु के संघनित होने से ओस बनती है भैया, ठीक है। अगला सवाल, पानी का कोई भी रूप जो बादलों से गिरता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे प्रेशी प्रेसिपिटेशन कहते हैं, हैं? प्रेसिपिटेशन कहते हैं। होता क्या है देखते हैं। वायुमंडल में जलवाष्प के द्रवण से उत्पन्न नमी जो बादलों में संचित हो जाती है, पृथ्वी पर वर्षा, हिम, ओले, ओस आदि के रूप में गिरती है, उसे वर्षण कहते हैं, इंग्लिश में प्रेसिपिटेशन कहते हैं। ओके। उत्तर पश्चिम भारत में सर्दियों में वर्षा का कारण क्या होता है? तो सर्दियों में अगर वर्षा होती है तो उसे कहा जाता है पश्चिमी विक्षोभ कहा जाता है। उत्तर पश्चिम भारत में सर्दियों में वर्षा का कारण पश्चिमी विक्षोभ है। यह वर्षा हिमालयी राज्यों में सेब की फसल तथा मैदानी भागों में रबी की फसल के लिए लाभदायक होती है। पश्चिमी विक्षोभ का उद्भव भूमध्य सागर में ही होता है। कहाँ होता है भैया? भूमध्य सागर में ही होता है। ओके।